Hello friends, welcome to this YouTube channel. आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम एक नए टॉपिक को डिस्कस करेंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको square निकालने की एक trick बताने वाला हूँ। अगर हम उसको एक बार समझ लेते हैं तो हम जो ये trick है ना, इससे 25 से लेके 75 तक के बीच के सारे square बिल्कुल दिमाग में निकाल सकते हैं, ठीक है। उसके लिए हमें पेन उठाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी अगर हम इस trick, trick को सीख लेंगे तो। पर उसके लिए पहले आपको 1 से लेके 25 तक के square याद होने चाहिए, ठीक है। तो ये तो मैं आशा करता हूँ कि सभी को याद ही होते हैं वैसे तो। तो चलिए अब इस वीडियो को शुरू कर देते हैं। तो सबसे पहले ये तो इजी है, हमें पता है कि 50 का square क्या होता है, 5 का square होता है 25 और 50 का होता है 2500, ठीक है। अब 51 का square क्या होता है, यहाँ पे 50 का तो पता है, लेकिन 51 का क्या होता है, तो इसके लिए एक trick है। ये जो 25 है ना यहाँ पे, मान लो यहाँ पे 25 लिख दिया हमने, ये क्या है, 51 है, 51 है, ठीक है। तो ये 50 में एक ज़्यादा है ना, तो 25 में भी एक ऐड कर दो, ठीक है। और जो दूसरा पार्ट है उसमें क्या करना है हमने, जो ये एक है ना, ये इसका square करना है हमने। एक का square क्या होता है, एक ही होता है, तो ये क्या हो जाएगा 26 और ये क्या हो जाएगा 0 1, तो इसका square क्या हो गया 26 0 1, ठीक है। ये हमारे पास 51 का square आ गया। तो इस हिसाब से क्वेश्चन को सॉल्व करना है आपने। अब ये तो मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया ना, इसको आप माइंड में करेंगे तो एक सेकंड में हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं 56 का square क्या होता है। 56 के square के लिए क्या करेंगे, अभी 50 में कितना ज़्यादा है, 6 ज़्यादा है, तो यहाँ पे 25 लिख लो, यहाँ पे साइड में 6 लिख लो। 25 में 6 ज़्यादा है, सॉरी 50 में 6 ज़्यादा है, तो 25 में भी 6 ज़्यादा कर दो और 6 का square कर दो। 6 का square कितना होता है 36, ठीक है। 25 और 6 कितने होते हैं, 5 6 11 1, 31 होते हैं, और ये 36, तो क्या हो गया 31 और 36, ये हो गया 56 का square. वैसे करके मान लो कोई संख्या और ले लेते हैं, मान लो 61 ले लिया, तो 61 कितना ज़्यादा है, 50 में 11 ज़्यादा है ना, तो 25 में 11 ऐड कर दो। वहीं क्या करना है, 11 ज़्यादा है ना, तो 11 का square कर दो। 11 का square क्या होता है, अब 121 होता है ना। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक डिजिट हमारे पास एक्स्ट्रा बढ़ गई है, तो इसको क्या करना है हमने, पहले तो इसको ऐड कर लेते हैं, 2 और 1 3, 5 और 1 6, ये 36 हो गया ना। अब जो इसको ऐसे लिखो, यहाँ पे देखो ये 36 है और ये 21 है, 21 तो लिख ले, लेकिन ये 121 है ना, तो एक को यहाँ लिख दो और इसको फिर से ऐड कर दो, 1 2 4 1 7 और ये 3, 37 21 हो गया। तो ये किसका square हो गया, 61 का, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने इसको फाइंड करना है। अब आगे देखते हैं।
अब वो तो square था जब संख्या क्या हो, पचास से ज़्यादा हो, लेकिन अगर पचास से कम हो तो, पचास से कम हो तो वही मेथड अप्लाई करना है। यहाँ पे क्या करना है, पच्चीस लिख लो पहले। अब ये पचास से कितना कम है, तीन कम है ना, तो पच्चीस में भी तीन माइनस कर दो और इसी तीन का square कर दो। तीन का square तो नौ होता है, लेकिन हमारे हमने क्या करना है ना, यहाँ पे याद रखना है, अगर हमारे पास सिंगल डिजिट आती है तो उसको टू डिजिट में कन्वर्ट कर लेना, तो यहाँ पे जीरो लगा लेना, ठीक है। तो पच्चीस से तीन गए तो कितने बचे, बाईस, और नौ का यहाँ पे जीरो नौ लिख दिया, ठीक है। तो बाईस जीरो नौ हमारे पास इसका square आ गया फोर्टी सेवन का। अब मान लो कोई और नंबर ले लेते हैं, जैसे फोर्टी टू ले लेते हैं, ठीक है। तो फोर्टी टू का square क्या होगा, पच्चीस, यहाँ पे वैसे लिख लेंगे, कितना कम है, आठ कम है ना पचास से, तो आठ माइनस कर दो, और यहाँ पे आठ कम है ना तो आठ का square ले लो, ठीक है। यहाँ पे टू का square नहीं लेना, ये ध्यान रखना है, जितना कम है उतने का square होता है। तो सिक्सटी फोर आ जाएगा, तो कितना हो जाएगा, पच्चीस में से आठ गए तो कितने बचे, पंद्रह से आठ गए तो सात, सत्रह, सत्रह सौ चौंसठ, ये आ गया हमारे पास फोर्टी टू का square, ठीक है। तो इसी प्रकार से हम जो पचास से कम की संख्या है उनको square करेंगे। तो अभी देखते हैं एक और एग्जाम्पल, ये थर्टी नाइन देखो यहाँ पे हम, अब यहाँ पे थर्टी नाइन है, वैसे ही पच्चीस लिख लो पहले यहाँ पे। अब कितना कम है, थर्टी नाइन तो इलेवन कम है ना पचास से, तो यहाँ पे इलेवन माइनस कर दो, ठीक है। और यहाँ पे क्या करना है, इलेवन उसी टाइम लिख लेना है, इलेवन का square, क्योंकि यहाँ पे अब ये नहीं कि नाइन का square या एक का square कर दिया, क्योंकि कंफ्यूजन हो जाता है ना यहाँ पे, तो सीधा माइनस कर दो इसको ना, पाँच से गए चार आ गए, दो से एक गया और एक आ गया, चौदह बच गया यहाँ पे, और ग्यारह का square कितना होता है, एक सौ इक्कीस। तो यहाँ पे क्या करना है, इसको पहले यहाँ पे चौदह लिख लो और इक्कीस लिख लो, जो एक है ना इसको यहाँ लिख लो, ठीक है। तो एक दो पाँच एक, ठीक है। तो क्या आ गया, पंद्रह सौ इक्कीस आ गया हमारे पास, ये आ गया थर्टी नाइन का square. अब यहाँ पे क्या करते हैं, मान लो एक एग्जांपल ये लेते हैं छब्बीस, क्योंकि ये क्या है कॉम्प्लिकेटेड है थोड़ा ना, तो छब्बीस ले ली एग्जाम्पल मान लो, ठीक है। अब छब्बीस जो है वो पचास से कितना कम है, पचास से चौबीस कम है, तो पच्चीस में से चौबीस घटा दो ना, पच्चीस माइनस चौबीस कर देंगे हम, तो एक बचा हमारे पास। अब चौबीस का square कितना होता है, फाइव सेवेंटी सिक्स होता है ना, ठीक है। तो इसको अब इसमें ऐड कर देते हैं, तो सिंपली ये इसमें ऐड हो जाएगा ना, क्योंकि एक को यहाँ लिख देंगे, सेवेंटी सिक्स को यहाँ लिखेंगे और पाँच को यहाँ लिख देंगे, ठीक है। छः सात छः, तो सिक्स सेवेंटी सिक्स आ जाएगा हमारे पास छब्बीस का square. तो आप देख सकते हैं इस trick की सहायता से है ना हम सारे ही नंबर का square निकाल सकते हैं जो कि रेंज करती हैं पच्चीस से लेके, ठीक है, और पचहत्तर के बीच में। इसके जो 75 के बाद की जो trick है ना वो थोड़ी अलग है इसे, वो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो को यहीं एंड कर देते हैं। अगली वीडियो में मैं आपको ये नेक्स्ट trick सिखाऊंगा जो कि square किसके करेंगे हम, जो भी हंड्रेड के आसपास के नंबर्स है ना उसके square की trick को हम सीखेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी और आपको एक नई trick सीखने को मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और SHARE करें, साथ ही चैनल को भी SUBSCRIBE कर लें ऐसी बेहतरीन वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।